हेलो दोस्तों नमस्ते। तो आज मैं लेके आया हूं आपके लिए OnePlusPad, जो कि है एक टैबलेट। हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे OnePlusPad को अनबॉक्स करके, बॉक्स के अंदर कंपनी आपको क्या क्या एसेसरीज देती है वो हम आपको दिखाएंगे। उसके बाद में हम बात करेंगे ओवरऑल फीचर्स की। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे दो और ऐसी एसेसरीज जो आपको वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा, जिसमें इस टैबलेट के साथ आपको और दो एसेसरीज आप परचेस कर सकते हो जो और ही नेक्स्ट लेवल का मजा देगी, वो भी हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। और लास्ट में हम बात करेंगे डिटेल स्पेसिफिकेशन की कि कौन सी चीज़ इस टैबलेट के अंदर आपको क्या क्या डिटेल में फीचर्स मिलेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर और आपको दिखाते हैं OnePlus Pad unboxing. <clears throat> So guys, ये आता है पूरा बड़ा सा बॉक्स के अंदर, जहाँ पे OnePlus का ब्रांडिंग मिल जाता है। बॉक्स को ओपन करने पर आपको एक बड़ा सा टैबलेट दिखता है और पीछे की साइड आपको कैमरा का दिखता है। ओपन करने से पहले हम आपको दिखा देते हैं कि आपको यूज़र मैनुअल गाइड मिल जाती है। यहाँ पे आपको कोई भी डाउट हो तो यूज़र मैनुअल गाइड से आप सेटअप कर पाओगे। U S B fast charging cable आपको कंपनी दे देती है, जिससे आप टैबलेट चार्ज करोगे, और कंपनी बॉक्स के अंदर चार्जर भी आपको दे देती है। तो चलिए अभी दिखाते हैं ये टैबलेट कैसा दिखता है। तो अच्छी तरीके से रैप हुए टैबलेट को हम जैसे ही ओपन करते हैं तो बहुत ही शाइनी और ग्लॉसी और मेटालिक लुक आपको पीछे से देखने को मिलता है। एक बड़ा सा कैमरा आपको पीछे की साइड देखने को मिलेगा, OnePlus का ब्रांडिंग आपको मिल जाएगा और एल ई डी फ्लैश लाइट भी पीछे की साइड आपको मिल जाएगी। ऊपर आपको वॉल्यूम अप डाउन का बटन मिल जाएगा, पावर का बटन भी आपको मिल जाएगा। ओपन करने पे बहुत ही बड़ी स्क्रीन लगती है गाइस, और स्क्रीन का जो रिजोल्यूशन है वो भी एकदम प्रीमियम है। सारी चीज़ एकदम नेक्स्ट लेवल दिखती है। फोटोज़ तो एकदम प्रीमियम आते हैं क्योंकि इसके अंदर पीछे के साइड एक कैमरा भी दिया गया है। अगर गाइस हम डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन में ये ग्लॉसी लुक बहुत ही अच्छा लगता है, मेटालिक लुक लगता है। अभी ये बात आ गई और दो एसेसरीज जो आप इस टैबलेट के साथ परचेस कर पाओगे। तो हम आपको पहले दिखाते हैं, ये है पेन। इस पेन को आप उस टैबलेट के साथ यूज़ कर पाओगे। अगर आपको कोई ड्राइंग करना हो, कोई नोट्स करना हो, तो ये पेन इजीली उसके साथ अटैच हो जाएगी। और आता है कीबोर्ड, जिससे ये टैबलेट आपका बन जाएगा कंप्यूटर। तो इस टैबलेट में पीछे की साइड पे पूरा उसका होल्डर आ जाता है और पूरा कीपैड नीचे के साइड आ जाता है। जैसे ही हमने आपको दिखाया कि इस टैबलेट को आप अनबॉक्स करोगे तो आपको बहुत ही शाइनिंग और मेटालिक पीछे से मिल जाएगा। तो वो जो मेटालिक बैक है इस इस कवर के साथ अटैच हो जाएगा और ये कीबोर्ड के साथ सिंक होके आपको लैपटॉप का मज़ा देगा। आगे की साइड आपको माउस पॉइंटर भी मिल जाएगा, कीबोर्ड भी मिल जाएगा और पेन भी मिल जाएंगी। गाइस अगर डिज़ाइन की बात करें तो आप देख लीजिए, अंदर मीडियाटेक का आपको प्रोसेसर मिल जाएगा। पीछे का बैक है वो पूरा ऐसे मेटल से बनाया गया है, वैसी टाइप की डिज़ाइन आएगी।
साइड के जो कर्व्स है वो स्मूथ कर्व्स है, वॉल्यूम अप डाउन के भी कर्व स्मूथ है। बड़े से स्पीकर इसमें मिल जाता है जिसमें साउंड क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम आती है। इसका सेवन रेशियो फाइव का स्क्रीन आता है जिससे मतलब स्क्रीन की क्वालिटी बहुत ही अच्छी आती है। चारों जगह पे स्पीकर आपको इसमें मिल जाता है, तो बहुत ही बड़ा स्पीकर का आपको इसमें सेटअप मिल जाता है। आपको कौन सी भी साइड से आप इसमें स्पीकर यूज़ कर पाओगे। यहाँ पे स्पीकर चारों ओर मिल जाएंगे तो आपको सराउंड साउंड का आपको क्वालिटी इसमें मिल जाएगा। सेल्यूलर डेटा शेयरिंग भी है, मतलब आप डेटा भी शेयर कर सकते हो। सिक्सटी सेवन what का सुपर फास्ट चार्जर मिल जाएगा। ये जो हमने आपको पेन बताई अनबॉक्स करके, वो आपको एसेसरीज आप परचेज कर सकते हो। कीबोर्ड भी आप परचेज कर सकते हो जो आपको कंप्यूटर का लुक देगा। पीछे की साइड बहुत ही अच्छा कैमरा आ जाएगा। अभी हम ओवरऑल फीचर्स की बात करें तो इसका जो थिकनेस है वो point sixty seven centimetre thickness है गाइस, एक सेंटीमीटर भी नहीं है, zero point sixty five centimetre ही थिकनेस है। मतलब बहुत ही पतला टैबलेट है ये, जिसको OnePlusPad कहते हैं। इसका वेट है five hundred and fifty two gram, जो बहुत ही कम है इसका स्क्रीन के साइज़ के हिसाब से, क्योंकि ये मोबाइल जैसा स्क्रीन नहीं है। अब तीन चार मोबाइल मिला दो, उतना जो तीन चार मोबाइल का मिलके जितना स्क्रीन होता है उतना बड़ा इस टैबलेट में आपको स्क्रीन मिलेगा, जो है OnePlusPad. यहाँ पे कब अगर हम डिज़ाइन की बात करें तो चारों चारों कॉर्नर्स पे आपको कर्व वाली डिज़ाइन मिल जाएगी बॉडी पे, जो मतलब शार्प नहीं रहेगी, बहुत ही सभी साइड से आपको स्मूथ लगेगी। पीछे की साइड आपको बड़ा सा वन प्लस का ब्रांडिंग मिल जाएगा, ऊपर एक कैमरा मिल जाएगा और उसके साइड में आपको रिंग का सेटअप मिल जाएगा जो कैमरा को प्रोटेक्ट करेगा, और आपको एल ई डी फ्लैश लाइट भी पीछे की साइड मिल जाएगी। अगर हम फ्रंट ग्लास की बात करें कि भाई स्क्रीन है तो स्क्रीन आगे फ्लैट है या क्या है, तो ग्लास है वो two point five D glass screen है। आप देख सकते हो कि आगे से ग्लास पूरा स्मूथ है और जैसे ही वो एज पे जाता है तो थोड़ा सा कर्व होता है, उसका कर्वेचर इस डिज़ाइन का बनाया गया है, तो बहुत ही प्रीमियम लगता है। C N C aluminium unibody है, तो यहाँ पे जो आपको पूरी बॉडी मिलती है वो C N C aluminium body है, जो बहुत ही हैवी है, गिरने करने पर वो टूटेगी नहीं है। ऐसी अच्छी क्वालिटी की बॉडी इसमें यूज़ की गई है। और स्मूथ एंड एनहांस कंफर्ट आपको हाथ हाथ में अगर आप इसको पकड़ोगे तो बहुत ही मतलब स्मूथ फीलिंग आएगी। इसका जो स्क्रीन का रेशियो है वो अट्ठासी परसेंट तक पूरा स्क्रीन कवर हो जाता है, मतलब जो टैबलेट है वो हंड्रेड परसेंट है, OnePlusPad hundred percent इतना कहते हैं, तो सिर्फ अट्ठासी परसेंट पूरा स्क्रीन कवर हो जाता है और कहे तो पूरा टेन परसेंट ही उसकी बॉडी आगे की साइड से दिखेगी। ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट स्क्रीन पूरा कवर हो जाएगा, इतनी बड़ी स्क्रीन आएगी।
अगर हम स्क्रीन का रेशियो की बात करें तो seven is to five ratio आपको मिलेगा। मतलब उसका मतलब क्या, seven is to five ratio. तो इस रेशियो को माना गया है कि जो आप किसी भी चीज़ को रीड करते हो, ठीक है, कुछ भी चीज़ पढ़ते हो, तो उसके लिए जो ये रेशियो है सेवन is to five वो बहुत ही कंफर्टेबल होता है किसी भी चीज़ को पढ़ने के लिए या देखने के लिए। तो अगर आप मूवी देखते हो या कोई डॉक्यूमेंट पढ़ते हो, कोई आर्टिकल पढ़ते हो, न्यूज़ पढ़ते हो, तो इससे बेहतर किसी में नहीं दिखेगा। बहुत ही बुक जैसा आपको कंफर्ट आएगा इसके अंदर। और ओवरऑल इंचेस की बात करें तो ग्यारह पॉइंट छह एक इंच का आपको स्क्रीन मिलेगा, तो वो बहुत ही बड़ा स्क्रीन है गाइस। ग्यारह पॉइंट छह एक मतलब ऑलमोस्ट बारह इंच का स्क्रीन आगे की साइड आपको मिलेगा, जो बहुत ही बड़ा लुक देगा। अगर हम ब्राइटनेस की बात करें तो पाँच सौ नीट्स की आपको ब्राइटनेस इसमें मिल जाती है। मतलब आप इनडोर भी इसको यूज़ कर सकते हो और आउटडोर भी अगर फुल ब्राइटनेस कर दिया तो इस आपको इजीली आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे एक सौ चौवालीस हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। मतलब अगर आपने ऐप स्विचिंग किया या फिर एक ऐप से दूसरी ऐप में गए, दूसरी से तीसरी में गए, तो क्या होता है कि ऐप कई बार स्टक हो जाती है। कई बार जो अपना मोबाइल होता है या फिर टैबलेट होता है वो स्टक हो जाता है। तो इसमें ऐसा नहीं होगा। इसमें क्या होगा कि एक सौ चौवालीस हर्ट्ज़ का है तो ऐप स्विचिंग भी फास्ट होगा। आप जैसे कि कोई मूवी देख रहे हो और तुरंत ही किसी को मैसेज करना है या फिर कोई और चीज़ आपको याद आ गई, स्विच करना है, पी डी एफ आप देख रहे हो और कहीं पे नोट्स लिखना है तो नोट्स वाली एप्लीकेशन, तो वो इजीली ओपन हो जाएगा। यहाँ पे कोई भी स्टक का प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर आप इस टैबलेट को यूज़ करते हो। बहुत ही स्मूथ फंक्शनिंग आपको इसके अंदर मिलेगा। अभी जो हमने आपको साउंड की बात की तो आप देख सकते हो चारों कॉर्नर पर चार स्पीकर्स बहुत ही अच्छी क्वालिटी के दिए गए हैं। जो पावरफुल स्पीकर है आप देख सकते हो, लेफ्ट राइट पे दो और दोनों साइड पे दो दो, मतलब चार स्पीकर हो गए हैं। Omni barrier sound field technology का इसके अंदर यूज़ किया गया है। एम्पलीफाइड बहुत ही अच्छा आता है चारों स्पीकर, क्योंकि चारों स्पीकर पावरफुल है तो उसका जो एम्पलीफिकेशन है साउंड का वो ज़बरदस्त आएगा। मतलब क्या होता है, कई बार हम मूवी देखते हैं या फिर वेब सीरीज़ देखते हैं तो क्या होता है, छोटी सी स्क्रीन में मज़ा नहीं आता है और अगर मज़ा आ भी गया तो आवाज़ में मज़ा नहीं आता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा। अगर आप मूवी या वेब सीरीज़ देख रहे हो या फिर कोई भी वीडियो देख रहे हो तो वो आपको बड़ी स्क्रीन में बहुत ही अच्छा दिखेगा और उसका जो साउंड क्वालिटी है वो भी चारों ओर से चार स्पीकर बजेंगे, तो मतलब एकदम प्रीमियम और क्रिस्टल क्लियर साउंड आपको इसके अंदर मिलेगा। तो उसके लिए भी इस कंपनी ने क्या किया है कि इसमें डॉल्बी एटमॉस का आपको साउंड की क्वालिटी दी है। मतलब नॉर्मल स्पीकर नहीं है, डॉल्बी के स्पीकर है तो उससे क्या होगा कि जो आपकी ऑडियो क्वालिटी है वो थ्री डी जैसी आएगी। तो मतलब मान लीजिए कि कोई सीन है, उसमें से कोई बंदा लेफ्ट साइड से आ रहा है, कोई बंदा राइट साइड से आ रहा है, तो अगर आपके पास डॉल्बी एटमॉस का स्पीकर होगा कि जैसा कि इस टैबलेट में है OnePlusPad के अंदर जो इनबिल्ट स्पीकर आता है, तो इसमें क्या होगा, अगर कोई बंदा लेफ्ट से आ रहा होगा तो आपको पूरा थ्री डी फील आएगा कि कोई लेफ्ट से आ रहा है, और कोई राइट से आ रहा होगा तो आपको पूरा ऐसा थ्री डी फील आएगा साउंड के साथ कि कोई एक्चुअल में राइट साइड से आवाज़ आ रहा है। तो ऐसी क्वालिटी का डॉल्बी एटमॉस का साउंड इसमें दिया गया है। डॉल्बी विजन भी दिया गया है, क्योंकि स्क्रीन बड़ी है तो अगर आप किसी भी एंगल में इस टैबलेट को, जैसे कि आ, आपने टेढ़ा रख दिया या फिर साइड में से देख रहे हो या फिर ग्रुप में मिलके देख रहे हो, तो भी सबको इजीली कोई भी कॉर्नर से अगर दिखेगा तो बहुत ही प्रीमियम इसमें दिखेगा। ऐसा नहीं होगा कि साइड में से अच्छी तरीके से नहीं दिखेगा। तो ये एक फ़ायदा आपको मिलेगा। यहाँ पे मल्टीटास्किंग मास्टर है ये। इसको ऐसा क्यों कहा गया है, क्योंकि आप इस एग्जाम्पल में ही देख सकते हैं कि मान लीजिए आपने फ़ोटो गैलरी ऐप ओपन की है, आपने फ़ोटोज़ ओपन किए है, बड़ी सी स्क्रीन में फ़ोटोज़ देखने का मज़ा अलग ही आता है। कुछ हमारे पुराने फ़ोटोज़ हम अगर टैबलेट में रख दे और उसमें देखें तो मज़ा आ जाता है। तो मान लीजिए लेफ्ट साइड पे आपने फ़ोटोज़ ओपन किया है और राइट साइड पे आपने नोट्स की एप्लीकेशन ओपन की है, तो दोनों ऐप को साइड साइड में ओपन करके आगे का आप काम कर सकोगे। मतलब आप मल्टीटास्किंग इसके अंदर कर सकोगे। ऐसा नहीं है कि एक टाइम पे आपको एक ही ऐप ओपन करनी पड़ेगी, आप इसमें मल्टीपल ऐप्स ओपन कर सकते हो एक साथ, और एक साथ उन दोनों के बीच में इंटरेक्शन भी कर सकते हो। दूसरा एडवांटेज ये है क्योंकि इसमें प्रोसेसर दिया है MediaTek Dimensity nine thousand processor, जो बहुत ही premium and high speed processor है। यहाँ पे आपको फ़ायदा क्या मिलेगा इस प्रोसेसर से कि ये जो टैबलेट है OnePlusPad, वो फास्ट एंड स्मूथ आपको एक्सपीरियंस देगा। कुछ चीज़ ओपन करोगे, क्लोज करोगे या फिर स्लाइड करोगे तो वो स्मूथनेस, जैसे कि आप रील्स देख रहे हो तो रील्स आपकी इजीली स्मूथ होगी, वो स्लाइड होगी, वहाँ पे वो स्क्रॉल होने पे बीच में चिपकेगा नहीं और फास्ट फंक्शनिंग होगा। तो वो आपको एक नेक्स्ट लेवल का बेनिफिट देगा। यहाँ पे आपको वाईफाई सिक्स का भी सपोर्ट इसके अंदर मिल जाता है और super fast U F S three point one जो स्टोरेज का है वो भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। यहाँ पे सी पी यू के कोर कोर है वो इफेक्टिवली वर्क करते हैं मल्टीटास्किंग के लिए, मतलब एक से ज़्यादा ऐप यूज़ कर ली तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम स्पीड की बात करते हैं तो रैम हमारे दिमाग में आ ही जाता है कि रैम कितना है इसके अंदर। तो इसमें बारह जी बी का L D D R five RAM दिया गया है, जो मतलब लेटेस्ट रैम है, और twelve G B almost as a computer इसके अंदर रैम इनबिल्ट दिया गया है।
जिसके अंदर आप एक साथ चौबीस एप्लीकेशन, चौबीस एप्लीकेशंस एक साथ आप बैकग्राउंड में इसमें यूज़ कर सकते हो। मतलब ऐसा नहीं है एक दो एप्लीकेशन, दस बारह भी नहीं, उससे ज़्यादा बीस एप्लीकेशन भी आपने ओपन कर ली और बैकग्राउंड में रख दी तो कोई इश्यू नहीं आएगा, टैबलेट चिपकेगा नहीं। इतना अच्छी क्वालिटी का OnePlusPad ये टैबलेट है और इसका रैम है वो एकदम प्रॉपरली डिज़ाइन है। अगर आपका यूसेज ज़्यादा है तो ये हीट होता है, तो हीट के लिए भी, हीट प्रोटेक्शन के लिए भी इसमें कूलिंग की टेक्नोलॉजी यूज़ की है, क्योंकि कोई भी डिवाइस होगा तो थोड़ा तो हीट होगा, लेकिन उसका कूलिंग कितना एफिशिएंट है वो हमें देखना है। तो इसमें बहुत ही एफिशिएंट कूलिंग है, तो आप इसमें मर्जी चाहे इतना यूज़ कर लो, ये टैबलेट गर्म नहीं होगा। यहाँ पे अगर बात करें चार्जिंग का क्या है, तो चार्जिंग में आपको nine thousand five hundred and ten milli ampere की बड़ी सी बैटरी मिलती है, जो आप मान लीजिए कि आपके पास एक पावर बैंक है, पावर बैंक जितनी बड़ी आपको मिल जाती है इसके अंदर बैटरी, और एक बार चार्ज करने पर यह तीस दिन तक ये टैबलेट चल जाता है। आजकल जो मोबाइल हम चार्ज करते हैं वो एक या दो दिन तक चलते हैं, लेकिन इसको चार्ज करने पर यह तीस दिन तक चलता है। और अगर आप कंटिन्यूअस कोई वीडियो देख रहे हो, जैसे कि मान लीजिए मूवी देख रहे हो तीन घंटे की और आपको डाउट हो रहा है कि वो प्ले होगी या नहीं, उसके बीच में बैटरी ख़त्म हो, तो ऐसा नहीं है। बारह घंटे तक आप इसमें कोई भी वीडियो देख सकते हो, मतलब तीन से भी ज़्यादा मूवी आप इसके अंदर एक चार्जिंग में पूरी देख सकते हो। यहाँ पे अगर चार्जर की बात करें तो चार्जर भी स्लो स्पीड नहीं है, हाई स्पीड चार्जर दिया गया है, जो सड़सठ वाट का सुपर वोक चार्जर आपको मिल जाता है, और उसके साथ साथ फास्ट चार्जिंग डेटा केबल भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। तो इसको चार्ज होने में मतलब एक घंटा लगता है, क्योंकि जो इसकी बैटरी है वो एक बार चार्ज होने पर पूरे महीना मतलब थर्टी दिन तक चलती है। तो तीस दिनों के लिए आप एक घंटा तो निकाल सकते हो। तो एक घंटा में ये फुल्ली चार्ज हो जाएगी और सुपर फास्ट चार्ज हो जाएगी। मतलब इतनी बड़ी बैटरी है तो एक घंटा तो बहुत ही कम है। और एक बार मतलब तीस दिन में आप एक बार एक घंटा आप इसको चार्ज कर लो और पूरे महीने तक इसको यूज़ करो, इतनी अच्छी क्वालिटी के अंदर बैट बैटरी दी गई है। और उसके भी लिए बैटरी हेल्थ इंजन भी इसके अंदर दिया गया है। तो मतलब कि अगर आपको चार्ज हो रहा है या कुछ भी है तो क्या है डिटेल में, कितनी हेल्थ है बैटरी की, वो सारे कुछ चीज़ आपको अंदर मिल जाएगी। अगर हम डिटेल में बात करें कि क्या स्पेसिफिकेशन है, तो यहाँ पे eleven sixty eleven point sixty one inch की आपको स्क्रीन मिल जाती है, जो कॉर्नर टू कॉर्नर मेजर की हुई है। टाइप आपको एल सी डी स्क्रीन मिल जाती है। यहाँ पे screen to body ratio अट्ठासी परसेंट मिल जाता है। Resolution two thousand eight hundred into two thousand eight hundred का रिजोल्यूशन मिल जाता है। रिफ्रेश रेट मल्टीपल्स मिल जाता है, थर्टी से लेके वन फोर्टी फोर हर्ट्ज तक आपको रिफ्रेश रेट इसमें मिल जाता है। P P I two ninety six का मिल जाता है यहाँ पे। Contrast one thousand four hundred is to one का मिल जाता है यहाँ पे। ब्राइटनेस फाइव हंड्रेड निट्स की मिल जाती है। तो गाइज अगर हम स्क्रीन के स्पेसिफिकली डिस्प्ले की बात करें तो ऑलमोस्ट बारह इंच का स्क्रीन है, कॉर्नर टू कॉर्नर आप मेजर करो और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का स्क्रीन है इसमें। परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें दो ऑप्शन अवेलेबल है, आठ जी बी भी आप परचेस कर सकते हो OnePlusPad, या फिर ट्वेल्व जी बी भी आप परचेस कर सकते हो। यहाँ पे स्टोरेज में भी दो ऑप्शन दिए गए हैं, one twenty eight G B का स्टोरेज ले सकते हो या फिर to fifty six G B का भी स्टोरेज आप इसके अंदर ले सकते हो। Operating system Oxygen O S thirteen point one जो लेटेस्ट दी गई है इसके अंदर, तो आपको यूज़ करने में बहुत ही मज़ा आएगा। सी पी यू इसमें MediaTek Dimensity nine thousand दिया गया है। ग्राफिक कार्ड भी इसमें है जो है A R M G seven one zero इसमें दिया गया है। चार्जर आपको अगर चार्जिंग की बात करें तो सिक्सटी सेवन what का सुपर वर्क चार्जर इसमें सपोर्टेड है और बैटरी भी इसमें nine thousand five hundred and ten milli ampere की बड़ी सी बैटरी दी है, मतलब चार्ज करो और यूज़ करो पूरा महीना। और दो ऑप्शंस अवेलेबल है गाइज, ये मत भूलना, सिक्स जी बी रैम वाला भी है और बारह जी बी रैम वाला भी है। आ, तो आ, ये बहुत ही अच्छा एट जी बी रैम है और बारह जी बी रैम है, दो मिल जाता है आपको। अगर हम कैमरा की बात करें तो थर्टीन मेगापिक्सल आपको रियर कैमरा मिल जाता है। वीडियो में सेवन ट्वेंटी पीछे की साइड जो कैमरा है वो थर्टीन मेगापिक्सल वाला टैबलेट में मिल जाता है। वीडियो आप इसमें टेन एटी पी का भी रिकॉर्ड कर सकते हो और फोर के क्वालिटी का भी इसमें वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, जो बहुत ही बड़ी बात है। फुल क्लियरिटी फोर के वीडियो भी आप इसमें रिकॉर्ड इजीली कर पाओगे। अगर हम फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट कैमरा भी इसमें एट मेगापिक्सल का मिल जाता है और इसमें भी आगे की साइड से भी आप टेन एटी पी का रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो ये टैबलेट में आपको आगे भी अच्छा कैमरा मिलता है, पीछे तो सुपर कैमरा इसमें मिल जाता है। और वीडियो जूमिंग भी सपोर्ट है, मतलब आपको जूम करना है तो वो भी मिल जाएगा, या ये स्टेबिलाईजेशन भी मिल जाता है, मतलब शेक होता है या कुछ भी होता है तो वीडियो स्टेबल आएगा। अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई सिक्स इसमें मिल जाता है जो लेटेस्ट है। वाईफाई फाइव का भी सपोर्ट इसमें मिल जाता है। वायरलेस लैन भी सपोर्टेड है, टू पॉइंट फोर और फाइव पॉइंट एट दोनों सपोर्टेड है, फाइव पॉइंट वन भी सपोर्टेड है। ब्लूटूथ का लेटेस्ट वर्जन है फाइव पॉइंट थ्री इसके लिए सपोर्टेड है, मतलब आप वायरलेस डिवाइस है उसको कनेक्ट कर सकते हो, वायरलेस ईयरफोन, वायरलेस स्पीकर, सारी कुछ चीज़ इसको आप ब्लूटूथ से इसमें कनेक्ट कर सकते हो। यू एस बी टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट इसके अंदर मिल जाता है।
ऑडियो डिवाइस पोर्ट भी आपको यू एस बी टाइप सी से आप उसको यूज़ कर सकते हो। जी पी एस के लिए इसमें जी पी एस के लिए लोकेशन का पूरा सेटअप दिया गया है। मतलब आप अगर गूगल मैप यूज़ किया, कहीं पे नेविगेशन करना है या फिर किसी चीज़ को लोकेट करना है तो यहाँ पे जी पी एस अंदर ही मिल जाता है, जिससे आप मैप में उसका लोकेशन ढूंढ के वहाँ पे आप डायरेक्शन भी ढूंढ सकते हो। यहाँ पे अगर सिक्योरिटी की बात करें तो अनलॉक मेथड में आपको फेस अनलॉक मिल जाता है। मतलब आपका फेस एक बार अंदर डिटेल्स आपने रजिस्टर कर दिया स्कैन करके, तो नेक्स्ट टाइम आप जब टैबलेट ओपन करोगे तो वो पूरा आपका फेस स्कैन करके टैबलेट ओपन होगा। मतलब कोई अनऑथोराइज पर्सन इसको ओपन करने की ट्राई करेगा तो उसका फेस तो आपसे अलग ही होगा, तो वो ओपन नहीं कर पाएगा। तो ऐसा भी आप इसमें सिक्योरिटी सेटअप कर सकते हो। सेंसर की बात करें तो जियोमेट्रिक सेंसर इसमें मिल जाता है, लाइट सेंसर भी मिल जाता है, एक्सेलेरोमीटर भी मिल जाता है, ग्रेविटी सेंसर भी मिल जाता है, कलर टेम्परेचर सेंसर भी मिल जाता है, हॉल सेंसर भी इसमें मिल जाता है। तो सेंसर्स सारे सारे सेंसर्स इसके अंदर दिए गए हैं, जो आप इजीली कोशिश कोई भी जैसे कि गेम खेलनी हो या फिर लाइट डिटेक्ट करनी हो कितना ब्राइटनेस, तो वो सारी कुछ चीज़ इसके अंदर सेंसर से आप कर सकते हो। बॉक्स की बात करें कि बॉक्स के अंदर आपको कौन सी कौन सी चीज़, अगर आपने ये पैड परचेस किया OnePlus Pad, तो बॉक्स के अंदर कंपनी क्या दे देती है, तो OnePlus Pad खुद आपको कंपनी तो पैड तो देगी ही, उसके साथ साथ सुपर वॉक पावर एडेप्टर भी कंपनी देती है, मतलब चार्जर भी आपको मिल जाता है। टाइप सी का charging cable, fast charging data cable भी आपको इसके अंदर मिल जाता है जो कंपनी दे रही थी। क्विक स्टार्ट गाइड भी मिल जाती है, मतलब अगर आपको इसको शुरू करने में कोई दिक्कत आती हो या फिर कोई क्वेश्चन हो तो आप उसके अंदर देख सकते हो। सेफ्टी इंफॉर्मेशन भी मिल जाती है और वारंटी कार्ड भी मिल जाता है। मतलब अगर इसको परचेस करने के बाद कोई भी दिक्कत आई तो अगर आपका जो डिवाइस है वो वारंटी में कवर होता है तो उसकी पॉलिसी के हिसाब से ये वारंटी में भी कवर हो जाएगा। तो ये आता है OnePlusPad जो हमने आपको अनबॉक्स करके दिखाया है, ये सारी चीज़ उसके अंदर आती है बॉक्स के अंदर। सो गाइस, आपको ये टैबलेट OnePlusPad कैसा लगा और ये वीडियो कैसा लगा, तो अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और फ्रेंड्स इस चैनल को कमेंट आ, मतलब सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करना फ्रेंड्स इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम हर रोज़ नई चीज़ें लाते रहते हैं और हमारा वीडियो आप तक पहुंच पाए कि हमने कोई चीज़ बनाई है और आपको नोटिफिकेशन आए, आप उसमें देख सको, उसके लिए सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट है। So thank you friends for watching this video. इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Good bye, see you soon.